हेलो वीवार्व्! आज हम आपको बिताएंगे यहाँ पर बेभी फ्रॉग ऐसे रैडी कर सकते हैं यहाँ पर मैंने 1 मीटर क्लॉथ ले लिया हुआ है यह आदेख सकती हैं यहाँ बबाय ने 1 मीटर लिया हुआ है और इसे सबसे पहले मैं पूरी ही length ले लेती हूँ और यहाँ पर मैंने 7 इंच पे 1 mark किया और यहाँ पर 1 मैंने 14 इंच पे mark किया और इस माख को हम लोग state कर देंगे और यह वाले mark को भी ऐसे state कर देना है यह बहुत ही आसे marks आप लोग इसे 10 मिलट में बिल्कुल इसली ready कर सकते हैं यहाँ पर मैंने shoulders पर mark किया है यहाँ पर 6 inch लेया हुआ है और यहाँ पर इस ताह से आपको क्या करना है अब हमाँ अपने chest लेना है आपका जितना भी chest हो उसके according ले सकते हैं मैंने यहाँ पर 9 inch ले लिया है बन फोर्ड करके इसका मैंने 9 inch यहाँ पर mark किया हूँ यहाँ पर मैंने 10 inch किया इसको हलका मैं A-line की frock ready करूँगी तो यहाँ पर मैंने A-line का ऐसे एक mark कर दिया और यह shoulders का जो है हमारा जो armoles आएगा तो यहाँ पर मैं यहाँ पर यहाँ पर मुझे थोड़ा सा एक्स्टा लेना है और यहाँ पर सिर्फ मुझे 2 inch चोड़ना है पहले मैं shoulders का mark करूँगी और फिर जो urge से होगा तो urge वाले पार्ट से मुझे 2 inch चोड़ देना है आप अच्छी से पहले समझ लिए यहाँ पर मेरे जो neck होता है जो आप लोगों को बहुत ही अच्छी लगेगी तो यहाँ पर देखे मैंने इस साह से cutting करी और फिर यहाँ पर जो मैंने straight mark किया था उसको cutting कर दिया अब यह वाला जो पार्ट आप देख रहे हैं तो यह हमारा slips आ जाएगी हमें slips अलग से नहीं लगारी है यह इसी में ही आ जाएंगे और यहाँ पर से यह वाला पार्ट हम fold कर देंगे और यहाँ पर straight marking वाला stitching कर देंगे अब यह जो पार्ट थोड़ा से अंदर से था उसको भी हम cutting कर देंगे और यहाँ पर हलका सा round cutting देना है आपको यहाँ पर हलका सा एक इंच मतलब यहाँ कि निकाल देना है यहाँ पर round हो जाएगा और यह मेरी four part है आप देख लीजिए और मैं इसको open करके भी आपको दिखा रही हूँ आप लोग ने मेरा channel subscribe नहीं करा है तो फटा फट से करिए और bell icon भी प्रेस करिए ताक कि मेरी आने वाले वीडियो आपको मिल जाए और जो कि आप लोग ने लाइक भी नहीं किया तो वो भी लाइक भी मेरे वीडियो को बताए यह पर बैक नेक के marking करी है मैंने यहाँ पर थ्री इंच ले लिया और यहाँ पर मैंने टो इंच इसकी बाइक और ध्री इंच मैंने रिपनेस लेके ही यहाँ पर मैंने काटिंग भी कर दीगे है हमारा बैक है और यह वाला हमारा फ्रेंट है तो फ्रेंट पर तो मैंने नेक की Marking करी ली थी तो इसको मैं यूहीं कर लिए इस आप लोग वीडियो को पूरा वाच करिएगा ताकि आपको यह वीडियो बहुत ही इसली से मतला मैनेजर से बताया अगर आपको किस किप करेंगे तो कोई भी चीज मिस करतेंगे तो वीडियो समझ में नहीं आएगा तो यहाँ पर क्या करना है सबसे पहले मैं यहाँ पर शोल्डर्स की जो स्टीचिंग होती है तो उसको मैं पूरा ले लूँगी यहाँ पर मैंने दोनों शोल्डर्स की स्टीचिंग कर लेती है इसके उपर से भी मैं एक स्लाई और लगा देती हूँ यह मेरी शोल्डर्स स्टिचिंग होगे जो नेक है हमारा वो नेक में नॉर्मली और यह पती से रेडी करूंगी तो यहाँ पर सबसे पहले हम आ जाते हैं यह वाले पार्ट में तो इसको ओपन रखना है पूरा ठीक है और यह वाला पार्ट जो है जो दो इंच का मैंने लिया था इसको इस ताय से यहाँ पर फोल्ड कर देंगे यह मुझे यहाँ पर फोल्ड कर देना है और यह दोनों साइ इससे हम दोनों साइड में स्टीचिंग कर देते हैं यहां पर देखें मैंने मेरी स्टीचिंग हो गई है और अब क्या करेंगे इस कपड़े को मुझे उठाना है यहां से ऐसे पकड़ना है ठीक है और यहां पर रख देना ओके और यहां पर अब हम लोग साइद वाली स्टीचिंग कर लेंगे अब हम यहाँ पर स्टीचिंग करनी हो स्टीचिंग कर लोग साइद वाली स्टीचिंग कर लेंगे कि अब हम लेजयत में युथर कर लेंगे अब हम लेगा पर लेगा अब हम लेगा कि यहां पर देखे मैंने स्टिचिंग कर ली अब नीचे वाले पार्ट में भी हम इसको फोल्ड कर देंगी बहुत ही पतली से स्टिचिंग करनी है और यहां पर नेक में आ जाते हैं क्या मैंने बहुत था है कि मैं और फती से नेक रैड़ी करूंगे हुआ पर इसके के व्ड़िधी करना है और इसको बील फोल्द करना है और यहां पर रखना है यह ऐसे यहां पर रख लेना है और पूरी स्टिचिंग कर देना है राउंड करके, अब यहां पर हम आ गए हमने सुचा कि आपको आपको नहीं समझ में आ रहा होगा तो मैंने सुचा मशीन पर चल के आपको समझा दूँ तो यहां पर देखिए इस तार से अपनी लेना है ठीक है और इस तार से यहां पर से लगा देना है क्यों है यह देखे मैरे पूरी स्टिप रैडी होगी अब यहां पर इसे अंदर को फोल्ड कर देना है और इसके उपर से भी एक स्टिचिंग कर देनी है हमें इस सारा पार्ट जो आपको दिख रहा होगा margin कह लेते हैं तो उसको सारा गत सारा मुझे अंदर कर देना है और बहुत ही सफाई से मुझे इस पार्टी को पलिट देना है अब यहां पर हमारा नेक रेडी हो गया अब यहां पर हम नीचे आजाते हैं अब यहां पर हम आपको सीदा करकर दिखा रहे हैं कि कुछ इस तरह से आएगा अब यहां पर हम एकी स्टिचिंग कर लेते हैं पहले एक फोल्ड करना है फिर यहां पर मुझे दूसा फोल्ड करना है और स्टिचिंग कर देनी है यहां पर मैंने देखे पूरे राउंड में इससे स्टिचिंग कर दी अब यहां पर मैं अपनी बेल्ट रेड़ी करूंगी तो मैंने बेल्ट के लिए मैंने चार इंच विर्द ले ली थी और यहां पर इसको इससे मुझे रेड़ी करना है जो भी आपको लेने हो वो अपने अकॉर्डिंग आप लख सकते हैं आपको कितनी लेन्थ है चाहिए इसकी मैंने अपने अकॉर्डिंग पूरी के जितनी मेरे पास फैब्रिक था मैंने उतना ले लिया तो यहां पर यह देखे मेरा टॉप रेड़ी हो गया है झाल